अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दो हफ्ता पहले एक अपडेट मैंने आप लोगों के साथ में शेयर करा था कि सऊदी हुकूमत ने जावाज़ात ने जो बैन वाला सीन था वो रूल को ही ख़त्म कर दिया। यानी कोई भी गैर मुल्की छुट्टी जाता है, छुट्टी से वापस नहीं आता है, उन पे जो बैन लगता था वो रूल को हटा दिया सऊदी हुकूमत ने। ये अपडेट शेयर किया था। लेकिन अभी कई लोगों को डाउट है कि भाई वो चेक करे तो कैसे करें कि उनके ऊपर बैन है या नहीं है, क्योंकि देखो उन्होंने ये रूल तो लागू कर दिया, लेकिन कंफर्म होना ज़रूरी है क्या बैन हटा भी है या नहीं हटा है, क्योंकि सिस्टम ग्लिच भी हो सकता है। अगर मान लो उनका बैन नहीं हटा है, क्योंकि ये नया रूल इम्प्लीमेंट किया और अगर ये अपडेट नहीं हुआ आपके पासपोर्ट के साथ में, आपके डिटेल के साथ में, तो फिर आपका टिकट का खर्चा, वीज़ा का सब कुछ बर्बाद हो गया, एयरपोर्ट से वापस आना पड़ा। तो तो कई लोग मेरे को पूछ रहे थे, शानवर भाई इसको हम चेक कैसे करें कि बैन हटा या नहीं हटा। तो देखिए, बैन चेक करने के लिए इसको तीन तरीके से जाना जाता है। इसके लिए एक पेपर आता है जिसको बोलते हैं mataar paper, अरबी में बोलता है। आ, इसी को बोला जाता है ban paper, ये भी बोला जाता है। और तीसरा इसका नाम है airportprint पेपर। ये तीन तरीके से जाना जाता है बैन चेक करने के लिए। हालांकि ये तीनों एक ही है। आप स्क्रीन पे देख रहे हो कुछ इस तरह से पेपर निकलता है जो अरबिक में होता है, इसमें लिखा हुआ रहता है क्या बैन हो या नहीं हो। अब रहा सवाल ये पेपर मिलेगा कहाँ से, तो ये पेपर मिलेगा आपको सऊदी अरब का जावाज़ात से। तो अगर आपका फ्रेंड सर्कल में कोई ऐसा बंदा है जिससे आप निकलवा सकते हैं तो निकाल सकते हैं। जावाज़ात के अलावा कहीं से भी आप बैन स्टेटस नहीं चेक कर सकते, ना मुकीम से, ना मिनिस्ट्री ऑफ लेबर का, ना ministry of human resource and social development का वेबसाइट्स। ये सिर्फ और सिर्फ जावाज़ात से ही पता चल सकता है। इसका सर्विस मैं देता हूँ, अगर किसी को चाहिए ये पेपर चेक करना है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, एक रीज़नेबल प्राइस दे करके। मेरे कई सऊदीज़ हैं जावाज़ात में, उनके थ्रू मैं निकालता हूँ, निकाल के दे दूँगा। वर्किंग डेज़ में ही होगा, जब जावाज़ात ओपन रहेगा तभी निकाल सकता हूँ। फ्राइडे सैटरडे बंद रहता है तो उस दिन तो मैं नहीं निकाल सकता, बाकी वर्किंग डेज़ में 24 घंटे के अंदर मैं निकाल के दे दूँगा। और इसके लिए मुझे ज़रूरत पड़ेगा आपका इकामा का, कि भाई क्योंकि जावाज़ात के पास ज़्यादातर इकामा से डिटेल है। अगर इकामा नहीं है पासपोर्ट से भी निकल जाएगा, पासपोर्ट भी चाहिए। और जो आपका लास्ट वीज़ा होगा वो वीज़ा चाहिए होगा मुझे। वीज़ा नहीं भी है तो कोई बात नहीं, पासपोर्ट से भी निकल सकता है। तो भाई बैन चेक करने का बस यही रूल है और कोई तरीका नहीं है। किसी को सर्विस चाहिए मुझसे, मेरे टीम से कांटेक्ट कर सकते हो। नंबर आप लोग देख रहे होंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी, कमेंट सेक्शन में भी और स्क्रीन पे भी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का वीडियोज़ इस चैनल पे मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।